साथियों, कुछ दिन पहले हमने देखा सीसीटीवी फुटेज जो वायरल हो गया, निकिता तोमर, जो फरीदाबाद ज़िले के बल्लभगढ़ की बीकॉम तृतीय की छात्रा थी, किस प्रकार से उसे गोली मार दी गई। पहले उसके अपहरण की कोशिश करी गई, उसकी सहेलियों ने उसे बचाने की कोशिश करी गई, तब अपहरणकर्ताओं ने उसके सर पे गोली मार दी। बाद में पता चला कि वो शायद कुछ प्रेम प्रसंग का मामला था, लड़की तैयार नहीं थी जाने के लिए, उसके लिए गोली मार दी। खैर, उसके बाद तौसीफ और रेहान नाम के दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया और ये बताया जा रहा है कि तौसीफ जो है वो नूह के विधायक, जो कांग्रेसी विधायक हैं आफ्ताब अहमद, उनके चचेरे भाई हैं। इनकी गिरफ्तारी होने के बाद आ, लोगों की मांग है कि इन्हें जल्द से जल्द सज़ा मिले। सज़ा देने की एक प्रक्रिया होती है, इस बात को हम सब समझते हैं, मगर लोग छूट जाते हैं, इससे नाराज़गी होती है और इस बेटी के हत्यारों को सज़ा मिलनी चाहिए और ये सबने देखा है, पूरे देश ने देखा है, इसलिए ये बात दबनी नहीं चाहिए। शायद यही डर है वहाँ के लोगों का। आज मैंने फिर एक वीडियो देखा, इसमें देखिए किस तरह से पथराव हो रहा है। दरअसल हुआ यूं कि हरियाणा के फरीदाबाद जिले में ही एक महापंचायत बुलाई गई थी जिसमें 36 समुदाय के लोग मौजूद थे और पता चला है कि बैठक में हंगामा शुरू हो गया था और उसमें से कुछ लोग जो हैं वो निकल कर सड़कों पे पहुंच गए और उन्होंने हंगामा कर दिया। मांग क्या है यहाँ? मांग केवल ये है कि जल्द से जल्द निकिता तोमर के हत्यारों को सजा दिया दी जाए और उन्हें फांसी पे फांसी की सजा मिले। और जब इस तरह से आप देखते हैं जनता का आक्रोश, तो उससे साफ हो जाता है कि किस प्रकार से हमारे यहाँ न्याय में देरी होती है। झूठे केसेस बहुत होते हैं और जो सच्चे केसेस होते हैं उनको भी झूठा बना के उसमें साबित कर दिया जाता है कि जो अपराध हुआ वो अपराध कभी हुआ ही नहीं। शायद यही डर है लोगों में और ये आक्रोश है। किसी की बेटी गई है और वो बेटी किसी एक व्यक्ति की नहीं, वो हरियाणा की बेटी है, वो पूरे देश की बेटी है, इसलिए त्वरित कार्रवाई करी जानी चाहिए। मगर दूसरी तरफ मैं ये भी जानना चाहती हूँ हरियाणा की सरकार से कि जब इस तरह का माहौल बन रहा है तो आप क्या कर रहे हैं? आपको स्थिति को संभालनी चाहिए इससे पहले कि लोग तोड़-फोड़ करें, इस तरह से पत्थरबाजी करें और उसके बाद आप उनमें से कुछ लोगों को अरेस्ट करें। भैया, आप पहले ही उनसे बातचीत करते और संवाद स्थापित करते कि आप लोग उनको उनको हौसला देते और उनको ये बताते, उनको ये यकीन दिलवाते कि आप इसमें त्वरित कार्रवाई कराएंगे, ये फास्ट ट्रैक कोर्ट में जाएगा और इसमें जल्द से जल्द आरोपियों को सजा मिलेगी। ऐसा क्यों नहीं किया जा रहा? बेटी आप बचा तो पाए नहीं, कम से कम अब बेटी के मरने के बाद उसे न्याय तो दिलवा ही सकते हैं। हरियाणा की सरकार बहुत बड़ी बड़ी बातें करती है, कोई लव जिहाद पे बात करता है, कोई किसी चीज पे बात करता है, मगर जहां न्याय दिलवाना है और जिसके लिए कानून बने हैं उन कानूनों का भी तो इम्प्लीमेंटेशन करवाइए और सजा दिलवाइए उसके हत्यारों को।